हे गाइस, कैसे हैं आप सब? I hope you are doing well. I am Sandeep, welcome to CSE CiRcLe. तो हमारा जो सब्जेक्ट चल रहा है भारतीय कला और संस्कृति, ठीक है, तो इसी के बारे में हम लोग डिटेल में देखेंगे। और ये देखो इसमें क्या है कि आ, हम पूरा जो यूपीएससी और यूपीपीसीएस में जो पूरा सिलेबस प्री और मेंस में है, ठीक है, उसी के अकॉर्डिंग मैंने इसको रखा है। और ये आज का आठवां लेक्चर है, ठीक है। तो ये पूरा हिंदी में डिस्कशन रहेगा, हिंदी में ही आपको नोट्स भी मिल जाएंगे। आ, इसकी pdf के लिए आप लोग क्या कीजिए कि जो Telegram ग्रुप है मैंने बना रखा है और एक Facebook group है जो डिस्क्रिप्शन में नीचे वीडियो के मिल जाएगा, उसे ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ से pdf भी मिल जाएगा। और मैं छोटे-छोटे लेक्चर एक आ, मंदिर को एक मतलब एक टाइप के मंदिर को इसलिए कवर कर रहा हूँ क्योंकि वहाँ से देखो क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है, ताकि आप लोगों को बर्डन ना हो और आप लोगों को ईजिली चीज़ें पता हो जाएं। तो कुछ सात आठ मिनट में आपको पूरा टॉपिक हो जाता है, ठीक है। तो इसमें आपको भी देखने में भी दिक्कत नहीं होगी और आप जो है दोबारा रिवीजन भी करना चाहेंगे तो वो भी कर लेंगे, ठीक है। वरना मैं तो छः सात लेक्चर में भी एक एक घंटे करके मैं इसको रिकॉर्ड कर देता तो उसका कोई मतलब रह नहीं जाता है। और उसके बाद जो है अगर हो सकेगा तो इसका कंबाइंड सारा वीडियो भी मैं बना दूंगा एक, ठीक है। तो आप लोग इस टॉपिक वाइज को पहले पढ़ लीजिए और उसको रिवीजन करते रहिए, तो आपका जो है एक बहुत जल्दी जो है हो जाता है उसमें रिवीजन, ठीक है। और आप लोगों को याद कराने की मैं कोशिश करता हूँ, ना कि पढ़ाने की, ठीक है। तो इसमें ये हमारा स्थापत्य कला वाला चल रहा है, उसमें मंदिर जो कला शैली है, ठीक है, मंदिर के बारे में हम लोग पढ़ रहे हैं। हम लोगों ने पूरा जो बेसर शैली मतलब नागर शैली देखी थी, द्रविड़ शैली थी देखी थी और बेसर शैली देखी थी, ठीक है। उसके बाद जो नागर शैली के अंतर्गत हम लोगों ने जो उड़ीसा के मंदिर थे और ये खजुराहो के थे, इनको देख लिया है। आज इस जो मंदिरों का जो टॉपिक का वीडियो है ये तीसरा वीडियो है आज का, ठीक है। तो इसमें हम लोग सोलंकी और चालुक्य और सोलंकी जो मंदिर हैं गुजरात में उनके बारे में देखेंगे, और जो ये राजस्थान में जो मंदिर हैं, ठीक है, जो माउंट आबू पे हैं और दिलवाड़ा जैन मंदिर हैं, ठीक है, तो उनके बारे में हम लोग आज डिटेल में देखेंगे, किसने बनवाया, क्या-क्या इसकी विशेषताएं हैं, कौन-कौन से मंदिर इसमें हैं, ठीक है। तो वहाँ से क्वेश्चन बनता है, तो इसीलिए इनको मैं एक-एक करके डिटेल में पढ़ा रहा हूँ आपको, ठीक है। तो इसमें चालुक्य अगर मंदिरों की बात करें तो चालुक्य या सोलंकियों द्वारा जो बनवाए गए थे गुजरात में, तो चालुक्यों द्वारा यह जो पूर्व मध्यकाल में अनेक मंदिरों का निर्माण करवाया गया है, मतलब पूर्व मध्यकाल में चालुक्यों ने इन मंदिरों का निर्माण किया है, कराया है। और इन मंदिरों में अगर बात करें तो देखो मुख्य मंदिर इसमें कौन-कौन थे, तो देखो सोमनाथ मंदिर था जो गुजरात का है आपका, ठीक है। रुद्रमल मंदिर आपको देखने को मिलेगा, अहिनवाड़ मंदिर है और Modedhara ka सूर्य मंदिर है, ठीक है, और ये हिंदू मंदिर है, ठीक है। और जैन मंदिर की अगर बात करें तो इसमें आदिनाथ है, पार्श्वनाथ के मंदिर बने हुए हैं, तो इनके बारे में ये जो गुजरात में है, ठीक है, इनके बारे में हम लोग देखेंगे। उसके बाद हम जो राजस्थान में है उनके बारे में भी हम बात करेंगे, ठीक है।
तो अब देख लेते हैं कि ये जो चालुक्यों द्वारा बनवाए गए हैं इनकी क्या-क्या विशेषताएं थी। इन जो ये नागर शैली में तो हैं, लेकिन इसकी भिन्नता अलग जो अन्य मंदिर हैं जैसे खजुराहो है और उड़ीसा के जो मंदिर हैं तो उनसे क्या भिन्नता है इसमें, ठीक है। तो अगर विशेषता में बात करें तो शासकों एवं मंत्रियों द्वारा पूर्व मध्यकाल में ये बनवाए गए हैं और सोलंकी मंदिर मुख्यतः हिंदू एवं जैन धर्म से संबंधित हैं यहाँ पे, ठीक है। तो हिंदी और जैन दोनों यहाँ देखने को मिलेंगे। और गुजरात के सोलंकी मंदिरों की जो जगती है, ठीक है, जागती, वो आयताकार ना होकर गोलाकार और मतलब गोलाकार बनाया गया है। जो मतलब ये जगती होती है, ये मतलब जो स्थान होता है जिसको चबूतरा बोलते हैं, ठीक है। तो ये गोलाकार ना होकर आयताकार इसको बनाया गया है, ठीक है। तो ये एक अलग उनसे विशेषता हो गई। वहाँ पे क्या होता था, कहीं कहीं गोलाकार थी, कहीं मतलब वर्गाकार थी, ठीक है। तो उससे ये अंतर देखने को मिल रहा है यहाँ पे, ठीक है। और ये नेक्स्ट पॉइंट है कि जो यहाँ के मंदिरों के मंडपों में भारी संख्या में स्तंभों का प्रयोग किया जाता था। तो मतलब स्तंभ इस तरह से बहुत प्रकार के स्तंभों का इसमें निर्माण किया जाता था इस प्रकार, ठीक है। तो इसको अभी हम जो चित्र में देखेंगे अच्छे से, ठीक है, मैप के थ्रू, तो उसमें बहुत अच्छे से आप लोगों को समझ में आ जाएगा। तो ये एक अंतर भी कह सकते हैं अन्य मंदिरों से, ठीक है। और नागर शैली की सभी विशेषताओं यहाँ पे मौजूद हैं, ठीक है। तो नागर शैली की जो सभी विशेषताएं हैं यहाँ पे हैं। और इसमें जो यहाँ पे शिखरों की जो स्थानीय भाषा में जो मंडोहा या मंडोवर कहा जाता था, जो यानी शिखर जो ये बनाए जाते हैं, ठीक है, इनको मंडोहा या मंडोवर कहा जाता है। तो ये मतलब ये थे आपके गुजरात के मंदिर, ठीक है। इनकी ये विशेषता हो गई क्या क्या, ये नागर शैली में सभी बने हुए हैं, शिखरों को मंडोहा कहा जाता है और इसमें जो जगती होती है वो आयताकार देखने को मिलती है, ठीक है। और स्तंभों का यहाँ बहुत ज़्यादा प्रयोग किया गया है। तो ये चार मुख्य विशेषताएं हैं। अब देख लेते हैं राजस्थान के मंदिरों के बारे में। तो इसमें पूर्व मध्यकाल में चालुक्य सोलंकी शासकों द्वारा बहुसंख्यक मंदिरों का निर्माण करवाया गया है। तो यहाँ पे सोलंकी शासकों द्वारा इनका निर्माण करवाया गया है, जो चालक चालुक्य सोलंकी थे यहाँ पे, ठीक है। तो इसमें कौन-कौन से मंदिर थे, इसमें आ, बात करें तो इस मंदिर समूह में अगर बात करें तो माउंट आबू समूह है और दिलवाड़ा समूह है इसमें। तो माउंट आबू में ये आदिनाथ का मंदिर इसमें मिलेगा, पार्श्वनाथ का मंदिर मिलेगा, ठीक है, और नेमीतांग का मंदिर मिलेगा ये दिलवाड़ा समूह में, और पार्श्वनाथ का मिलेगा, ठीक है। तो ये मंदिर आपको देखने को मिलेंगे और ये मतलब एक बल्क में है, ठीक है। लेकिन ये जो मेन मेन जो क्वेश्चन में पूछे जाते हैं, जहाँ से क्वेश्चन बनते हैं, उनको इसमें ऐड किया गया है, ठीक है। तो और अगर बहुत सारे मंदिर हैं उनको पढ़ने लगे तो उनका कोई मतलब नहीं होता है, खाली वो बर्डन पड़ेगा हमारे दिमाग पे और कोई कुछ उसका मतलब है नहीं। तो जो मुख्य मुख्य मंदिर हैं, जो मेन मेन, ठीक है, जो बहुत ज़्यादा प्रचलित हैं और जिनके क्वेश्चन आते हैं, तो उसी के बारे में हम लोग पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो इनकी क्या क्या विशेषता हुई, तो चार मुख्य विशेषता आपको याद रखनी है। शिखर को मंडोवर कहा जाता है, ठीक है, नागर शैली में तो बने ही हैं और स्तंभों का प्रयोग किया जाता था, और जो जगती होती है उसको आयताकार, मतलब उसका आयताकार यहाँ पे देखने को मिला है, ठीक है।
नहीं जो जगती होती है वो आयताकार ना होकर गोलाकार होती है, सॉरी सॉरी ये गोलाकार होती है। जगती जो है अन्य जगहों पर आयताकार देखने को मिलती है, लेकिन यहाँ पे ये जगती गोलाकार बनाते हैं, ठीक है। तो ये है, ठीक है। और हिंदू और जैन मंदिर यहाँ पे देखने को मिलेंगे। तो अब देखते हैं मैप के थ्रू इसमें। तो ये सोमनाथ टेम्पल की अगर बात करें तो ये है सोमनाथ टेम्पल आपका, ठीक है। तो इस प्रकार ये आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पे ये शिखर है, इसको मंडोहा कहते हैं, ठीक है। और ये जगती है, देखो यहाँ पे आयताकार नहीं है, थोड़ी सी मतलब गोलाकार बनाई गई है चारों तरफ से। और ये खंभों का इसमें यहाँ बहुत ज़्यादा निर्माण किया गया है, ठीक है। तो ये आप खंभे देख सकते हैं यहाँ पे, देखो फर्स्ट पे भी हैं और सेकेंड फ्लोर पे भी आपको, सेकेंड फ्लोर पे भी आपको मतलब जो ग्राउंड और सेकेंड दोनों फ्लोर पे खंभे देखने को मिल रहे हैं। तो यहाँ की ये मुख्य विशेषताएं हैं, ठीक है। और सभी मंदिरों में ये देखने को मिलेगा। ये आ, इसका विस्तृत रूप है, ठीक है, इसको आप लोग देख सकते हैं। ये सोमनाथ मंदिर है, कितना मतलब आ, बहुत अच्छा ये मतलब बनाया गया है, कितनी आ, जो सूक्ष्मता से, ठीक है। ये सोमनाथ मंदिर हो गया। और ये रुद्रमाल टेम्पल की बात करें तो ये हमारा रुद्रमाल टेम्पल है, ठीक है। इसमें ये रुद्रमाल टेम्पल है, इसका ये इस प्रकार बनाया गया है, ठीक है। देख सकते हो यहाँ पे इस प्रकार इस रुद्रमाल टेम्पल को बनाया गया है, ठीक है। ये हो गया रुद्रमाल टेम्पल, ये इसका पूरा जो व्यू लिया गया है तो इसमें ये इस प्रकार बनाया गया। तो देखो ये गोलाकार हमेशा जो, जो मंदिर देखोगे सब सभी हमेशा यहाँ पर गोलाकार दिखेंगे, क्योंकि इनकी जो जगती हुआ करती थी वो गोलाकार होती थी, इसीलिए ये सब गोलाकार मिलेंगे और खंभे दिखेंगे इसमें। और ये सूर्य मंदिर की बात करें, मोढ़ेधरा का जो सूर्य मंदिर है, इसमें भी देखो ये देखो सारे खंभे बने हुए हैं, ठीक है। और ये जगती देखो गोलाकार है इसकी, ठीक है। तो इस प्रकार इसको ये बनाया गया है। तो ये Modedhara ka सूर्य मंदिर हो गया। इस प्रकार देखो ये पूरा व्यू देखो, पूरा व्यू लेने पे कितना अच्छा लग रहा है, ठीक है। उसमें तो अच्छा नहीं दिख रहा है, लेकिन यहाँ पे देखो कितना मतलब खूबसूरत लग रहा है। नेक्स्ट है हमारा आदिनाथ मंदिर की जो बात की थी हमने, तो ये आदिनाथ मंदिर हो गया ये वाला, ठीक है। इसका ये अंदर का व्यू है, अगर पूरा व्यू की देखें तो ये आदिनाथ का मंदिर देखने को मिलेगा यहाँ पे, ठीक है। तो इस प्रकार देखो हर एक इसमें खंभे और शिखर का इस्तेमाल किया गया है और जगती भी गोलाकार उसमें देखने को मिलती है यहाँ पे, ठीक है। नेक्स्ट है ये पार्श्वनाथ का मंदिर यहाँ पे ये देखने को मिलेगा, ठीक है। ये पार्श्वनाथ का मंदिर हो गया, इसको भी आप लोग देख सकते हैं। पार्श्वनाथ के और भी हमने व्यू ले रखे हैं तो इनको भी देख सकते हैं। देख रहे हो ये देखो ये सब मतलब जो गोलाई लिए हुए अपने बने हुए हैं, ठीक है। और ये जो दिलवाड़ा मंदिर प्रणाली थी, ठीक है, दिलवाड़ा में इस प्रकार से ये मंदिर बनाए गए, मतलब खंभे वहाँ की मुख्य विशेषता है और जगती गोलाकार हुआ करती थी। ये सारी विशेषताएं वहाँ के जो राजस्थान और जो गुजरात वाला समूह है वहाँ पे ये मंदिर देखने को मिलते हैं, वहीं पे ये सारे हैं, ठीक है। तो इस प्रकार ये आज ये हमारा हुआ वीडियो, ठीक है। कल हम लोग क्या करेंगे, कल एक वीडियो में हम लोग द्रविड़ शैली के कुछ टेंपल कवर कर लेंगे। उसके बाद बेसर और द्रविड़ करा के दो वीडियो में हमारा हो जाएगा, आठ आठ नौ नौ मिनट का वीडियो होगा, वो दो वीडियो में हम लोग कवर कर लेंगे वहाँ पे, ठीक है। या दस या बारह मिनट का भी हो जाएगा, लेकिन दो वीडियो में वो कवर हो जाएगा। तो आप लोग निश्चिंत रहिए, आपका कवर करा देंगे हम, बहुत जल्दी इसको कंप्लीट करा देंगे, ठीक है। और इसकी पीडीएफ के लिए आप लोग ज्वाइन कर लीजिए Telegram, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।